अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मज़ेदार लजीज mutton burger. बहुत ही बढ़िया, घर पर बाजार से बेहतर बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज mutton burger बनाते हैं। चलिए, ये पैटी बनाने के लिए मैं कीमा हमेशा घर में ही बना लेती हूँ। तो ये 500 ग्राम गोश्त है, चर्बी निकाली हुई है, 2-3 पानी से धो के मैंने छोटे-छोटे पीस करवाए थे। इसे मैंने छन्नी के ऊपर आधे घंटे के लिए रख दिया है। जब अच्छा नितर जाए तो मैं तब भी थोड़ा सा किचन टॉवल की मदद से, नैपकिन से उसे, अ, पोंछ लूँगी सो दैट ड्राई हो जाए। हमें क्या है ना, गोश्त ड्राई करके लेना है, गीला गीला नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो कीमा भी ले सकते हैं, लेकिन गीला नहीं होना चाहिए, बस बात ये है। क्योंकि जब हम डालेंगे ना, फ्राई करेंगे ना, तो तेल हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा उड़ता है या फिर आपके ये जो कबाब है ये टूटने फूटने लगेंगे। एक Chopper के अंदर 3 ब्रेड को हाथों की मदद से इस तरीके से रफली तोड़कर डाल दीजिए। अब हरी मिर्चियाँ आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मैंने 2-3 छोटी-छोटी डाली है, स्पाइस आपके हिसाब से डालिएगा। और एक मुट्ठी कोथमीर को धोकर डाल दीजिए और सबसे पहले इन्हें पीस लीजिए इस तरीके से, बिना पानी वानी कुछ नहीं होना चाहिए। चलिए, जब आप पीस लें इस तरीके से, तो जो हमने मटन के पीसेस साइड पर रखे हैं वो डालकर मैं उसके साथ भी इसका अच्छा कीमा बना लेती हूँ ऐसे। तो ये बन गया है हमारा कीमा। अब इसे एक बड़े से बर्तन में या फिर भगोने में निकाल लीजिए। इसमें डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार डालिएगा, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तकरीबन 3/4 छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं, स्पाइस अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर और 3/4 छोटे चाय का चम्मच भुना पीसा ज़ीरा पाउडर और 3/4 छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बहुत अच्छे से मसलना है आपको कीमे के अंदर। 4-5 मिनट तक मसलिएगा कि ये मसाले पूरे अंदर तक चले जाएं और बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए 4-5 मिनट के बाद। तो आप चाहें तो यहीं से प्रोसीजर शुरू कर सकते हैं या फिर आप आधे घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रख दीजिए ये कीमे को, बट मैं आधे घंटे के लिए रख रही हूँ। चलिए, आधा घंटा हो गया है, मैं फ्रिज में से निकाल ली। तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए, एक मीडियम पोर्शन लीजिए और इस तरीके से बॉल बनाने के बाद चपटा कर दीजिए। जब चपटा हो जाए तो इसे पैटी बन गई हमारी, इसे साइड पर रख दीजिए। बीच में से हल्का चपटा बनाइएगा सो दैट है ना, वो थोड़े फूलते हैं, जैसे आपको भी पता है, तो वो थोड़े फूलेंगे तो चपटा बनाइएगा। चलिए मैं साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं सारे बना लेती हूँ। आधा किलो में मैंने 8 पैटी बनाई है। अब आप आपके हिसाब से बड़ी छोटी बनाएंगे तो कम या ज़्यादा बनेंगे, बट मैंने 8 बनाई है। अब मैं आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देती हूँ, तब तक आगे की प्रिपरेशन कर लेती हूँ।
चलिए मायो डिप बना लेते हैं। एक बाउल के अंदर आधा कप मायोनीज डाल दीजिए, तीन टेबलस्पून टमाटर सॉस डाल दीजिए और एक टेबलस्पून रेड चिली सॉस डाल दीजिए। आप चाहें तो गार्लिक चिली सॉस भी डाल सकते हैं, मैंने तो सादा वाला डाला है। अच्छा, इसके साथ साथ डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच ऑनियन पाउडर और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गार्लिक पाउडर और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच ऑरेगानो या फिर मिक्स्ड हर्ब डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ डाल रही हूँ, वो ये है कि मुझे हैलोपिनोज बहुत पसंद है, तो मैं यहाँ बारीक कटे हुए वन फोर्थ कप जितने हैलोपिनोज डाल रही हूँ। अब आपने नहीं डालना है तो आप टोटली स्किप कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों को मिक्स कर कर मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। तो ये बन गया हमारा डिप। ये है burger बंस। मेरे पास एक ही तवा है, तो पहले मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा मक्खन डाल देती हूँ चारों ओर, और ये जो ब्रेड है, जो burger बंस है, इन्हें मैं उलट पलट करते हुए मक्खन के अंदर बहुत अच्छे से उलट पलट में मक्खन लगा भी रही हूँ मैं, और बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेती हूँ। जब अच्छा रोस्ट हो जाए तो इन्हें निकाल कर मैं साइड पर रख देती हूँ। अब मैं ये पहले इसके लिए कर रही हूँ क्योंकि मैं मेरे पास ना एक ही तवा है, तो इसके बाद मैं अभी मटन के पैटी बनाऊंगी यही तवे के अंदर। अगर आपके पास दो अलग तवे हो तो पहले आप पैटी बना लीजिए, फिर ये बनाइएगा। अब मैं पैटी बना लूंगी तो उसके बाद मैं ये सेक नहीं पाऊंगी यही तवे में, इसके लिए मैं पहले बना रही हूँ। चलिए मैं सारे साइड पर रख देती हूँ, सारे रोस्ट हो चुके हैं। चलिए अब सेम तवे के अंदर मैं तेल डाल देती हूँ अच्छे से। चूल्हा मैंने पहले बंद कर दिया था, तो अब मैं वापस चूल्हा चालू कर देती हूँ। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। और तकरीबन एक घंटे से मैंने फ्रिज के अंदर ये हमारी पैटीज़ रखी थी, अब इसे निकाल लीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर तवे के ऊपर डाल दीजिए। तीन चार एट ए टाइम डालें या जितनी समा पाएँ उतनी डालें। मैं चार डाल रही हूँ, चूल्हा मीडियम पर है। और इसे एक मिनट के बाद पलट दीजिए और इसे स्लो आंच पर तकरीबन ग्यारह बारह मिनट तक पकने दीजिए। उलट पलट करते जाएं स्लो आंच पर। अच्छा, मैं यहाँ जब तक मटन के पैटी हो रहे हैं, मैं साइड पर ना ये फ्रेंच फ्राइज भी बना लेती हूँ, सो that जब तक ये रेडी होंगे मेरे फ्रेंच फ्राइज भी तैयार हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैं उलट पलट करते हुए स्लो आंच पर पका ली हूँ और तकरीबन ग्यारह से बारह मिनट हो गई है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, ये जो तेल है स्लोली ये सारा निकाल लीजिए और ये जो चारों हमारी पैटी है इनके ऊपर बढ़िया से मज़ेदार से आप चीज़ स्लाइस है ना उसके ऊपर लगा दीजिए एक एक करके। चारों लगा दें तो ढक्कन से ढक दीजिए स्लो आंच पर, तब तक रहने दीजिए जब तक है ना ये जो चीज़ है ऊपर मेल्ट ना हो जाए। चलिए दो तीन मिनट लगेगी स्लो आंच पर मेल्ट होने के लिए, ढाका भी है हमने। जब दो तीन मिनट हो जाए और अच्छे से मेल्ट हो जाए तो बस अब हम क्विकली प्रिपेयर कर लेते हैं हमारे बर्गर्स। क्विकली burger बंस लीजिए, वो फ्रेंच फ्राइज थी, बेस वाले burger बंस के ऊपर आप पहले लगा दीजिए सैलड का पत्ता, उसके ऊपर आप मायोनीज जो हमने प्रिपेयर करके रखी है मायोनीज डिप वो लगा दीजिए, इसके ऊपर स्प्रेड आउट कर दीजिए क्विकली।
अब इसके ऊपर क्विकली मटन की पैटी रखी जो हमने बढ़िया सी मेल्टेड चीज़ वाली बनाई है और इसके ऊपर आप चाहें तो फिर से मायो डिप थोड़ा सा लगा सकते हैं ये फ्लेवर्ड वाला और उसके ऊपर टमाटर रख दीजिए कटा हुआ एक स्लाइस और क्विकली ढक दीजिए और ये बन गया हमारा mutton burger. बहुत ही बढ़िया, ज़बरदस्त, मज़ेदार सा, बाजार से बेहतर बनता है, डेफिनेटली बनाइएगा ज़रूर। स्पाइस इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। इसी तरीके से मैंने अलग डिफरेंट स्टाइल की चिकन की burger बनाई है, वो भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, मैंने ऑर्डर में मेरे हिसाब से रखा है, आप चाहें पहले आप बन के अंदर नीचे लेटस ना डालने के बजाय पहले आप मायो डिप लगा सकते हैं और वो सारा जो ऑर्डर है वो आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने मेरे हिसाब से रखा और मैंने फ्रेंच फ्राइज़ के साथ इसे सर्व किया है।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।